हेलो बेटा वेलकम बेटा आज जो हम टॉपिक डिसकस करने वाले हैं वो हैं वर्ड प्रॉब्लम्स वर्ड प्रॉब्लम्स बेटा कई टाइप की हैं हमारे 10th क्लास में लेकिन हम इसको वन बाई वन में सारी वीडियो दे दूँगा आपको लाइक एज रिलेटिड प्रॉब्लम होती हैं आप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम तो कई टाइप से उसके तो आज जो हम टाइप कर रहे हैं वह बहुत इजी टाइप है आप इजी लिए उसको अंडर्स्टेंड कर सकते हैं कई बच्चे इनको भी नहीं समझ पाते हैं इसलिए मै प्रॉड़ा सबसे पहले तो आप यह देखी इसके इंदर बात हो रही है बैट और बॉल खरीदने की ठीक है बैट सेंड बॉल बाय करनी है आप सबसे पहले सोचिए अगर आपको बैट और बॉल बाय करने के लिए जाना हो तो आपको क्या चीज़ें पता होने चाहिए एक इतने रुपीज का यह समाना आएगा तो बैए यह दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए बॉल भी ऐसे ही अगर मानलों आपको 10 बॉल लेकर आनी है और एक बॉल 50 रुपीज की है तब ही तो आप टोटल बिलिंग कर पाऊगे उसकी तो यहां पर यही प्रॉब्लम है वो कह रहे हैं थ्री बैट्स लाने हैं आपको 6 बॉल लेकर आनी है और कितने रुपीज में लानी है 3900 रुपीज का उसका बिल रेडी हो रहे हैं लेकिन यह नहीं बता रहे हैं कि वहन बैट कितने का है वन बॉल कितने का बिल बता रहे हैं टोटल कि वह इतना खर्चा आप रचा गाटेग्व इसकुष्टन में प्राइस ये तो हमें क्वांटिती तो दी हुई है यह देख तो हम प्राइस क्या करेंगे बैट के प्राइस कोुव एक बैट हमारा कितने का एक्स रुपीज का नहीं दे रखा तो हम क्या करें यही करना पड़ेगा न और बॉल कर देखें तो हम बोलेंगे भी चलो ठीक है तुम नहीं दे रहे हमारे को भी कितनी कितने रुपेश की बॉल है तो हम वन बैट के और वन बॉल के रेट को अपने पास से एजियू करते हैं तो डिस इस दा फर्स्ट है रूपीज एक्स और रूपीज वाई टू वैरियेबल का पुरा चैप्टर ही टू वैरियेबल्स पर है लीनियर एक्वेशन इन टू वैरियेबल्स तो देखो वन बैट का प्राइस हमने एजियू कर लिया और वन बॉल का अब आप मुझे बताओ अब वन फाइव अगर बैट्स है ठीक है और 500 का है तो टोटल बैट्स कितने यानि आपके बैट कितने रुपीज के आएँगे 5x रुपीज के अब वो कहरें थ्री बैट्स बताओ कितने के आएँगे और 6 बाल भी बता दो तो हम बोरते हैं चलो वगई थ्री बैट्स तो आएगे क्योंकि एचँ रूपीज का प्रतें तो घेट्स कितने के हुए 3x गॉट इट अब ऐसे बॉल्स की बात करें अगर मालों 10 बॉल्स लेकर आनी है आपको पता दे में 50 रुपीज की एक बोला तब तो आप बहुत इसली बता देते हो लेकिन जब आपको 50 ना दे रखा और वाय दे रखा हो तब आप सोचते हो पता नहीं कोई नई चीज आगे त पेटा एक स्य से तो मैट्स में डरना छोड़ दो तो आप देखो कितना इजी हो जाएगा तो तब भी मैल्टिप्लाइग करना है लेकिन कैसे होगा मैल्टिप्लाइग 10 इंट वाय तो यह हो गया 10 वाय की बॉल्स हो गई और टोटल कितना हो गया यह बैट का खर्चा यह ब पर चैनी बन गहीं कि इro Ос इसी तरह से वह आगे क्या क्या रही है 1622a को एक एक रिलेशन से एक एक प्रिशन बन रही है और हर कोस्टन 2x का हो गया, which is x rupees, plus 3 balls लेनी है, 3 balls, एक बॉल कितने की आप पूछोगे न, अगर माननो मैं बोलू 50 rupees की है, तब तो आप multiply करके, बड़ा easy समझते हो, लेकिन जब अगर वो y rupees की हो जाती है, तो आप सोचो पता नहीं, अब क्या करेंगे, तब भी यही करेंगे, multiply, 3y, got it, अब आप total कितना खर्चा बना हो, उसका, 1300, बहुत easy type के question होते है, is equal to 1300, यह second equation, यहां तक का, जिसने काम कर लिया, तो आगे आने वाले chapter के अंदर, आप बहुत कुछ इनको solve करना, graphical method से, elimination से, कई method से, इनको solve भी कर सकते हो, लेकिन word problem की main challenge क्या है, इस wordings को पढ़ कर, इस statement को पढ कर, equation तक पहुंचना, और वो कई type की word problems आपके सामने आएंगी, आप मेरे साथ जुड़े रहो, बेटा सारे type भी word problem करवाऊंगा, और इतने अच्छे systematic तरीके से करवाऊंगा, कि आपको problem ही नहीं आएगी exam में, नहीं तो बच्चे को कई type की question में बहुत problem आती है, upstream, downstream, distance, speed related problems होती है, age related problem होती है, तो बेटा, इस सब को cover करेंगे, आईए एक और question इसका करते हैं, बेटा, ये भी वही billing वाला ही problem है, 2 kg apple market से लेकर आने हैं, और 1 kg grapes लेकर आने हैं, ठीक है, और उनका जो rate बन रहा है, total मिला के 160 rupees का, bill ready हो रहे हैं, तो बात वहीं कि वहीं है, आपको quantities दोनों पता हैं, कितने apple लाने हैं, कितने grapes लाने हैं, लेकिन 1 kg apple जब तक नहीं पता होगा, आपको मानलो को 2 kg apples लेकर आने हैं, तो सबसे पहले आप market में जाके क्या पूछ चो भी है, कितने rupees kg दी हैं, मानलो उसने का 100 rupees, तब ही तो आप उसका bill ready कर पाओगे, जहांजी 2 into 100, 200 के apple होगे, तो price per kg तो बहुत important, significant होता है, cost related question में, तो यह देखो, 1 kg apple को हम Y, X रुपीज मानलेते हैं, जैसे हमने पीछे bad ball वाले question में माना था, और इसको हम Y रुपीज मानलेते हैं, ठीक है, अब फिर वही बात आती है, 2 kg apples, ठीक है, किस rate पर buy करने है, X के rate पर buy करने है, तो कितने रुपे के बनेंगे, 2X रुपीज के, अब 2 kg apple 100 के rate पे तो आप multiply कर रहे थे, इसमें भी तो multiply ही करोगे, तो यह होगे 2 kg apple का, यह इतना bill बन गया, plus और भी तो लेकर आना है, 160 में सिरफ apple नहीं मिल रहे, grapes भी हैं साथ में, तो 1 kg आपको grapes मिल रहे हैं, 1 kg grapes किस rate पर मिल रहे हैं आपको, y के, अगर 1 kg rates, अगर 100 रुपीज पर केजी मिल रहे हो, तब तो आप सिरह 100 लिख होगे, लेकिन y के rate पे मिल रहे हैं, तो 1 into y, y हो जाता है, तो this is y, और total कितना bill ready हो गया, इन दोनों का, उन्होंने बोला है, 160 में दोनों चीज़े मिल जाएंगी, यह बिल, प्लस इसका बिल मिलाकर, 160 रुपीज बन रहे है, लो, यह equation होती है, equation में equal का sign आता है, जरूर, एक left side, एक right side, equal, यह first equation, ready हो गई आपकी, ऐसी 4 kg apple x रुपीज के rate पर, कितने हो गई, 4 x, लो, 4 into x, ठीक है, प्लस 2 kg grapes, 1 kg grape y के हैं, 2 kg grapes, अगर मालो 100 रुपीज किलो grapes हो, तब तो आप 200 बताते हो ना, अराम से, और 2 kg apple अगर आपको y रुपीज पर केजी के इसाफ से लाने हो, तो कितने के बनेंगे, 2 y के ना, तो x, y से बेटा बिल्कुल भी परिशान नहीं हो ना, ठीक है, इसको बड़ा casual सा लेना, यह इसके अंदर, यह billing वाले मारे daily routine की कितने रुपीज के बनते हैं, 300 रुपीज के, ठीक है, हर, इस chapter में हर जगा पे आपको two equation की information, first equation, पूरा question पढ़ने से पहले यही देख लो कि first equation की information ही आपको काफी कुछ मिल जाएगा, फिर second equation की information पढ़ लो, तो आपको easily यह question हो जाएंगे, अब इसके अंदर algebraically, graphically भी solve क इस separate video में cover करेंगे, ठीक है, और पहले भी इससे पहले question number one की एक video बनी हुई है, जिसमें आफताब वाला question है, आफताब tells his daughter, तो आप मेरे thumbnail में जाके देख लो, आपको list में आपको मिल जाएगा, और वो उस question में मैंने graphical method भी पूरा solve करके आपको समझाया है, आने वाली और वीडियो में भी आपको कई वीडियो में graphic method में आपको और detail में समझाऊँगा, ठीक है बेटा, अगर समझ आया है, अच्छा लग रहे है पढ़के, तो बेटा, like किया करो, comment करो, और subscribe नहीं किया, तो बेटा, subscribe कर दो, benefit इतना है, कि आपको information मिल जाएगी, जैसे मेरी video ठीक है बेटा, keep learning, keep practicing, thank you